आज रिएक्शन में देखेंगे JWLWI the seed official trailer, Rajni Shimang Kanyakorn Pansy and Jeffrey, I think आगे उसके डॉट डॉट दिखाई दे रहा है। ये वीडियो का टाइटल था। मैं आपका दोस्त संजय, नमस्कार, खुलुमबाई स्वीकार करे। बहुत सारे फ्रेंड्स ने इस ट्रेलर का सजेशन दिया था और मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहता हूँ बोडो मूवीज़ के ट्रेलर पे रिएक्शन देने के लिए। और इस ट्रेलर की बहुत लोगों ने तारीफ़ की थी, तो इसलिए और एक्साइटमेंट बढ़ रहा है ट्रेलर को देखने के लिए। वीडियो पे जाने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन का बटन है उसको प्रेस कर लीजिए। Instagram का लिंक यहाँ पे और डिस्क्रिप्शन में है, तो इंस्टा पे भी ज़रूर फॉलो करें। इनके original video का और चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो प्लीज़ इनके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। तो पहले वीडियो देख लेते हैं, बातें बाद में कर लेंगे। Let's start. Traditional dance, मुझे कॉस्ट्यूम और डांस बहुत ज़्यादा पसंद आता है। वो जो ट्रेडिशनल वायलिन होता है उसकी आवाज़ भी बहुत अच्छी लगती है।
আজি দুপৰীয়া সন্ত্ৰাসবাদী সংগঠন পি এন এলৈ ভাৰতীয় সেনাৰ এক আউটপোষ্টত সোমাই এক বৃহৎ পৰিমাণৰ অস্ত্ৰ শস্ত্ৰ সা সৰঞ্জাম নিজৰ হাতলৈ আনে। এই ঘটনাৰ পাছত সেনাবাহিনী আৰু আৰক্ষীয়ে চহৰত সুৰক্ষা ব্যৱস্থা।
संबिजित भारतनि संबिजितआ जोंखौ रैखाथि होनायाव मानोथो फेलें जाखो होमबालाय? जोंनि हारिखौ गुबुन जौगानाय हारिफ्रा मिथिस' हायै समनिफ्रायनो सोबख'बोदों, नासयदों।
नोंसोरनि बे जाथारै सिमाङा आंनि संसारखौ फोजोबस्रांबोबाय। नों फैफिनाबा आं मा मिजिं लानानै थाबावनो?
कब तक छुपा के रखोगे उसे? एक ना एक दिन तो हमारे हत्थे चढ़ ही जाएगा।
Hello, you are Bunsri?
Yes.
Please come to India. I want to see you.
Hello Bunsri, hello.
तो फ्रेंड्स ये था ट्रेलर। सच कहूँ तो जो लास्ट के कुछ सीन थे वो आंखों में पानी ला गए और मैं बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया था उस लास्ट का जो फ़ोन कॉल है वो वाले सीन पे भी। बहुत ही बेहतरीन ट्रेलर था और बहुत मज़ा आया देख के। खासकर आपको कुछ ऐसे पार्ट्स भी बताऊंगा कि जो कि बहुत ही बेहतरीन थे। पर ओवरऑल पहले बात करूं तो बैकग्राउंड म्यूज़िक बहुत ही अच्छा था। आप इसका मज़ा हेडफोन लगा के ले सकते हैं। मैं एक ही हेडफोन यूज़ करता हूं क्योंकि दोनों हेडफोन लगा के मैं अगर बात करता हूं तो वो मुझे डिस्टर्ब होता है बा बोलने में, क्योंकि बाहर से आवाज़ नहीं आती तो वो थोड़ा अलग ही लगता है, इसलिए मैं एक ही हेडफोन यूज़ करता हूँ। फिर भी बहुत मज़ा आ रहा था। इसकी क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी की बात करूँ तो लाजवाब वीडियो क्वालिटी थी और बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था देख के। ऑडियो क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी और सबसे ज़बरदस्त बात थी एक्टिंग और स्टोरी। एक्टिंग की बात करूँ तो बहुत ही बेहतरीन एक्टिंग की है सब लोगों ने। यहाँ पे स्टोरी इंसर्जेंसी और उस घर में एक लड़का जो माओ और चे गोरा के विचारों से प्रेरित है और उससे स्ट्रगल करती फैमिली और उन पे आती मुसीबतें, ये स्टोरी है। और ये हर जगह जहाँ पे भी इंसर्जेंसी या फिर नक्सलाइट प्रॉब्लम है उस एरियाज़ में आ, ये उन लोगों के दिल को छूने वाला एक कंसेप्ट है मैम का। और बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त सब लोगों ने निभाया अपने अपने किरदार को। जैसे ये एक सीन है, इसमें मैम साइकिल पे आ रही है और जैसे वो किसी और दुनिया में खोई लगती है उस आ, उस सीन में, और इतने बेहतरीन तरीके से फिल्माया भी गया उसको। जैसे सिक्योरिटी फोर्सेस वाले घर पे आके चेकिंग करते हैं और वहाँ पीछे से ऑफिसर की आवाज़ आती है कि कहाँ तक भागेगा, एक ना एक दिन तो पकड़ा जाएगा। ये कुछ ऐसा कंसेप्ट है कि मतलब आप सोचते रहते हैं। और सबसे जो सबके दिल को छू के गया होगा, जो मैम कहते हैं उनको कि तुम इंडिया वापस आ जाओ, मैं तुमको देखना चाहती हूँ। वो जगह पे मेरा गला भर के आ गया था कि जो स्टार्टिंग है इस ट्रेलर की, एकदम खुशनुमा माहौल, म्यूज़िक, ट्रेडिशनल डांस, वो वाले से एकदम से फायरिंग पे आके आ, रुक जाता है ये ट्रेलर। और वहाँ से एकदम जो खुशी वाला मोमेंट है वो एकदम सीरियस होता जाता है। और जो लास्ट वाला सीन तक आते आते आप आ, इस ट्रेलर के साथ पूरी तरह से बंधे रहते हैं। वो सीन जो मैम अपने बच्चे के साथ वो फोटोग्राफ देखती है, वो आपके दिल को ज़रूर छू के गया होगा। ये मूवी आ चुकी है, पर इस ट्रेलर का बहुत लोगों ने मुझे कहा था कि आप ज़रूर एक बार देखें। इसका कंसेप्ट, मैम की एक्टिंग और स्टोरी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। और वो जो एक दौर रहता है किसी भी फिल्म इंडस्ट्री में कि जो घरेलू फिल्में बनती है, उससे ये अलग हटके कुछ करने की कोशिश थी। और जैसे मैंने अभी कहा कि जहाँ जिस जगह भी प्रॉब्लम्स एरियाज़ में हैं, उन लोगों को ये स्टोरी अपने दिल को छू के जाएगी, क्योंकि वो उनके नज़रों के सामने कुछ ऐसे हुई घटनाएं होती है। और यहाँ पे चे ग्वेरा और आ, माओ की तस्वीर, उनके बुक्स जो दिखाए, जिन लोगों को मतलब इसमें थोड़ा सी नॉलेज है उन लोगों को समझ आ भी गया होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। और एक बात कहना चाहता हूँ कि मैं आज तक कम से कम तीन से चार बोडो मूवीज़ के ट्रेलर पे रिएक्शन दिया है। ये देख के बहुत अच्छा लगता है कि जो कंसेप्ट होते हैं बोडो मूवीज़ में, वो देख के बहुत अच्छा लगता है। वो जो सास बहू और घरेलू हिंसा, वो जो स्टोरी है उसके कुछ ऊपर उठ के बनाने की कोशिश है, और वो हमेशा ही आ, किसी भी फिल्म इंडस्ट्री को ऊपर ले जाती है। जैसे मराठी फिल्म इंडस्ट्री का आपको एक एग्जांपल दे दूँ तो एक ज़माना था कि आ, सास बहू को टॉर्चर करती है, उस हिसाब से स्टोरी को बनाया जाता था क्योंकि पूरी फैमिलीज बैठ के देख सके। पर अब जो मराठी फिल्म इंडस्ट्री है वो हर उस टॉपिक पे मूवीज़ बनाती है। तो आज आ, मराठी फिल्म इंडस्ट्री की जो हमारी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री है, साउथ की हो, उस टॉप फिल्म इंडस्ट्री में उसको गिना जाता है। तो बहुत अच्छा बात है कि बोडो बोडो फिल्म इंडस्ट्री के लिए भी कि वो इतने बेहतरीन मूवीज़ बना रहे, इतने अच्छे अच्छे टॉपिक पे भी मूवीज़ बना रहे हैं। वो देख के बहुत अच्छा लगा और ये ट्रेलर भी बहुत पसंद आया। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय हिंद।